दोस्तों, अगर आप घर में पुदीना उगाना चाहते हैं तो आज मैं आपको एक ऐसी तरकीब बताऊंगा जिससे कि पुदीना आपका आसानी से उग जाएगा। ये देखिए, जो मैंने पुदीना लगाया है कितनी अच्छी ग्रोथ हो रही है इसमें। और घर में अगर पुदीना लगा हो तो इसकी देखिए स्मेल भी कितनी अच्छी आती है। पुदीने की जो खुशबू है बहुत पूरा गार्डन उससे महक जाता है। और इसके फ़ायदे भी बहुत हैं पुदीने की। आप घर में अगर लगा हो तो ताज़ी ताज़ी पुदीना तोड़ के आप चटनी भी बना सकते हैं। तो कई लोगों की क्वेरीज होती है कि हम पुदीना लगाते हैं वो ग्रो नहीं हो पाता है और उसकी जड़ें जो हैं वो गल जाती हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा जो आप गलतियां करते हैं जिसकी वजह से आपका पुदीना जो है अच्छे से ग्रो नहीं होता है। वो गलतियां जो होती हैं, चार पांच प्रकार की गलतियां होती हैं जिसकी वजह से आपका पुदीना अच्छे से ग्रो नहीं होता है। तो, तो आज मैं आपको ये सारे क्वेरीज दूर करूंगा जो जो इसमें आप गलतियां करते हैं, पुदीना कैसे उगाया जाए घर में, तो मैं उसके बारे में बताऊंगा। उससे पहले जो चैनल में नए जुड़े हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियो जो होगी उसका नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंच सके। दोस्तों, nature in third floor garden में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप पुदीना लगाने की कई वीडियो आपने देखी होंगी जिसमें पुदीना किस तरीके से लगाया जाता है। आज मैं आपको एक यूनिक तरकीब बताऊंगा। यूनिक तो क्या कहेंगे आप, उसको जो है वो जल्दी ग्रो करने वाली तरकीब होती है। तो आज मैं आपको वो विधि बताऊंगा जिससे कि पुदीना आप घर में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और पुदीना जब आप मार्केट से लाते हैं, कोई सब्जी लाते हैं उसके संग अगर पुदीना ला रहे हैं तो उसमें अगर जड़ें हैं, अगर पुदीना आप ला रहे हैं तो उसमें जड़ें हैं तो वो वो भी आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं। लेकिन उसमें गलती कई लोग ये करते हैं कि जो जो पुदीना लाते हैं मार्केट से वो फ्रेश नहीं होता है, वो दो तीन दिन पुराना होता है, उसकी वजह से उस वो जो है ग्रो नहीं हो पाता है। क्योंकि जो अगर थोड़ा सा पुराना हो गया पुदीना तो उसमें जो है जड़ें नहीं बन पाती हैं, जिसकी वजह से जो है पुदीना आपका ग्रो नहीं होता है। आप जब पुदीना लाते हैं मार्केट से तो फ्रेश मिंट लाइए। मैंने भी देखिए जो ये पुदीना है ये मार्केट से लाया था मैं, इसको करीब दो तीन साल हो गए हैं। मैं इसकी कटाई छटाई करते रहता हूँ तो टाइम टाइम पर, तो ये अच्छा हो रखा पुदीना। और घर पे ही जो है चटनी वगैरह के लिए या पुदीना पानी बनाने के लिए घर पे ही जो है पुदीना उपलब्ध हो जाता है। ये देखिए जो मैंने पुदीना ग्रो कर रखा, इसको दस दिन हो गए हैं करीब इसमें लगाए हुए, और देखिए इसमें कितनी जड़ें आ गई हैं। ये केवल मैंने पानी में ग्रो कर रखा, और पानी में भी आप ग्रो कर सकते हैं, लेकिन जो उसकी गलतियां करते हैं आप पानी में ग्रो करते वक्त, वो मैं आपको बताऊंगा क्या क्या गलतियां करते हैं। ये देखिए इसमें कितनी अच्छी जड़ें निकल लगी। अब इसको आप कहीं भी मिट्टी में लगाइए, ये आसानी से ग्रो हो जाएगा। तो आप मैं बताता हूँ आपको इसमें जो गलतियाँ करते हैं आप, जिसकी वजह से पुदीना उग नहीं पाता है, किस तरीके से आप इसकी जो है कटिंग करके लगा सकते हैं इसको।
अगर आप पुदीना जैसे पानी में ग्रो करना चाहते हैं तो आप फ्रेश जो होती है, जैसे देखिए स्टेम फ्रेश होनी चाहिए बिल्कुल, जैसे आप मार्केट से भी लाते हैं बिल्कुल सूखी सूखी हुई स्टेम नहीं होनी चाहिए, तो आपका पुदीना अच्छे से ग्रो होगा। ये देखिए आप जैसे फ्रेश स्टेम है, इसको यहाँ से इस तरीके से कट कर देंगे। आप जो कटिंग करेंगे इसमें, इसको सबसे पहले जो है आप कोई सीजर वगैरह यूज कर रहे हैं तो उसको सैनिटाइज कर लें बढ़िया से, या उसमें एलोवेरा जेल लगा दें जिससे कि इसमें बैक्टीरिया ना रहे। ये देखिए इसको ऐसे कट करते रहेंगे। जैसे आपने फ्रेश मिंट की कटिंग ले ली है या आप मार्केट से लाए हैं वो उसकी कटिंग फ्रेश मिंट की ले ली आपने। उसके बाद इसमें क्या करना है, आपने जो कटिंग लेनी है कम से कम देखिए इतनी बड़ी लेनी है, और इसमें से आपने इस तरीके से इसको कट कर देना है कि एक एक ही होगी। और अगर आप जैसे ये लगा रहे हैं तो कम से कम इतना हिस्सा जो है पानी में डूबा रहना चाहिए। ये देखिए इतना हिस्सा पानी में डूबा रहना चाहिए। और आप ये जो इसके ऊपर के पत्ते हैं इनको निकाल दीजिए। आप गलती ये करते हैं, जब भी आप ये जो पत्ते हैं जो ऊपर के इनको निकालते हैं तो आप इनको सही से नहीं निकालते हैं। इसका ये जो सिरा है इसको ऐसे खींचते हैं तो इसकी जो है यहाँ से ये जो इसके हल्के हल्के टिश्यू होते हैं ये छिल जाते हैं, जिसकी वजह से इसमें फंगस आ जाता है, उसकी वजह से ग्रो नहीं होता है। तो आप ये जो पत्ते काटेंगे इसको किसी सीजर की सहायता से या या कोई और कटर की सहायता से अच्छे से कटिंग कर दीजिए इस तरीके से। इस तरीके से कटिंग करके ऐसे ही मैं दूसरी कटिंग भी दिखाता हूँ आपको। इस तरीके से इसकी कटिंग करेंगे, इसको टिश्यू ना ख़राब ना हो, टिश्यू ख़राब होंगे तो आपकी जो है कटिंग ग्रो नहीं होगी। तो एक कारण तो ये हो गया आपकी कटिंग ग्रो नहीं होने का। दूसरा कारण है आप जो स्टेम लेते हैं वो छोटी सी लेते हैं, कम से कम इतनी लीजिए, करीब पाँच छः इंची की स्टेम लीजिए जिस जो अच्छे से ग्रो होंगी, और थोड़ा सा जो है फ्रेश मिंट लीजिए। इस तरीके से आप इसकी कट कर दीजिए। इस तरीके से आप देखिए नीचे का हिस्सा है करीब करीब दो ढाई इंच का हिस्सा आप पत्ते निकाल दीजिए। पत्ते निकालते वक्त थोड़ा सा सावधानी रखिए कि उसके टिश्यू ख़राब ना हो, आराम से पत्ते निकालिए। और कम से कम इतनी बड़ी ब्रांच लेनी है आपको पुदीना को पानी में ग्रो करने के लिए। तो इस तरीके से आप इसके ले लेंगे। उसके बाद आप एक गलती और करते हैं जिसकी वजह से आपका ग्रो नहीं होता है, आप इसको सीधे ऐसे ही पानी में डाल देते हैं। तो आपको सीधे ऐसे ही पानी में नहीं डालना है। तो इस तरीके से आप एलोवेरा जो है, ये फ्रेश जो एलोवेरा होता है उसकी इसमें डिप कर देंगे इसको इस तरीके से। अगर आपके पास एलोवेरा नहीं है तो आप हल्दी का पेस्ट भी यूज कर सकते हैं। हल्दी के पेस्ट लगाकर इसमें इस तरीके से डिप करा और इसको पानी में डाल दिया। और एक गलती आप मैं और बताऊंगा आपको, पानी जो है उतना ही लेना है जितने स्टेम है, ज़्यादा ऊपर तक भरोगे तो तब भी जो है पुदीना ग्रो नहीं होगा आपका। तो इतना इसको ऐसे करके एक एक ब्रांच इसकी इस तरीके से डिप करके एलोवेरा जेल के संग, जिससे कि इसमें फंगस ना लगे। और ये रूट आपकी जो है दस दिन में तैयार हो जाएगा, पुदीने की जो रूट आना है इसमें। उसके बाद आप इसको कहीं भी कोई भी मिट्टी में लगा सकते हैं। तो मैं आपको आगे जो इसको लगाऊंगा इसको जब मिट्टी में, तो उसका वीडियो भी बनाऊंगा मैं, उसका दिखाऊंगा आपको आ, किस प्रकार की मिट्टी में इसको लगाया जाए जिससे कि ये अच्छा ग्रो करे। इस तरीके से आप इसको पानी में डिप कर देंगे। और आपको एक गलती और करते हैं आप कि पानी जो है चेंज नहीं करी करते। तो अगर आप पानी इसका चार पाँच दिन में चेंज नहीं करेंगे, कम से कम अगर आपका दस दिन में अगर ये उग रहा है तो तीन बार कम से कम इसका पानी चेंज करिए। तीन बार इसका पानी चेंज करेंगे तभी इसमें जो है अच्छी रूट निकलेंगी। और इसको पानी में इतना ही डुबाना है। देखिए जैसे मेरी स्टेम इतनी लंबी है तो इसको पानी इतना ही लेना है। तो इस प्रकार से आपका पुदीना ये देखिए दस दिन में जैसे मेरा पुदीने में जड़ें आ गई हैं। उसके बाद हम इसको मिट्टी में शिफ्ट कर सकते हैं।